देखो यार, आपने ऐसे कई सारे लोग देखे होंगे ना जिनके relationship में उन्हें बहुत प्यार मिलता है। जो भी पार्टनर उनके साथ जुड़ता है ना, चाहे वो एक हो, दो हो, तीन, चार, पांच, जितने भी पार्टनर उनके आते हैं ना, सब उनको बहुत प्यार कर रहे होते हैं, सब उनके साथ अच्छे से बिहेव करते हैं, उनके साथ रहते हैं। कुछ लोगों का होता है कि उनका एक breakup हुआ, दो breakup हुआ, तीन, चार breakup होते जा रहे हैं, बट सामने वाले इंसान के साथ जो भी इंसान जुड़ रहा है ना, वो उसी तरह से उसके साथ बिहेव करता जा रहा है। तो ऐसा क्या है जो एक नॉर्मल इंसान के लाइफ में और एक जो बंदा है जिसके अंदर कुछ तो चीज़ें हैं जिसकी वजह से उसके relationship काफ़ी बेहतर चलते हैं हर एक इंसान के साथ। तो ऐसा क्या है, ऐसा क्या चीज़ें हैं जो हमें भी सीखने की ज़रूरत है जिससे हम भी उसकी तरह एक प्लेयर बन सकें। समटाइम्स ये थोड़ा सा रूड साउंड हो सकता है कि प्लेयर बनने की बात कर रहे हो। प्लेयर मीन्स खिलाड़ी जो खेलना जानता हो, बट ज़िंदगी में अगर आप बेहतर करना चाहते हो किसी भी फील्ड में, आपको उस फील्ड का खिलाड़ी बनना पड़ेगा। आपको सीखना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ कहाँ पे वर्क करती है। आप relationship में जा रहे हो, ज़िंदगी में जा रहे हो, प्यार करने जा रहे हो, सीख लो। अगर तुम सीख करके जाओगे, तुम समझ करके जाओगे तो तुम बेहतर कर पाओगे, परफॉर्म अच्छे कर पाओगे। तो ऐसा होता है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार तुम relationship में गए हो ना, तुम्हारी कटने ही वाली है। सबकी कटती है भाई relationship में। नहीं भाई, सबकी नहीं कटती है, उन्हीं की कटती है जो ज़्यादा इनोसेंट होते हैं, ज़्यादा चीज़ों के बारे में समझते नहीं है, जानने के पीछे नहीं जाते हैं कि हमें कोई मतलब नहीं, हमने प्यार किया है तो हम बस प्यार करेंगे, वी डोंट केयर एनीथिंग, हमने बहुत प्यार करेंगे, बहुत ज़्यादा इज्जत देंगे, बहुत रिस्पेक्ट देंगे, एंड आफ्टर दैट कट जाता है। फिर हम कहते हैं कि नहीं नहीं यार, ऐसा सबके साथ होता है। नहीं, अगर आप चीज़ों को सीखते हो, समझते हो, एज ए प्लेयर वर्क करते हो ना, कोई नहीं काट के जा सकता है। तो आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप एक relationship में तीन साइकोलॉजिकल ट्रिक्स का यूज करके आप अपने relationship में ऐसे हो सकते हो ना कि कोई भी इंसान तुम्हारा काट करके यूं ही जा नहीं पाएगा। समझ रहे हो? तो देखो यार, समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली चीज इसमें आती है कि पार्टनर के नीड्स का पता होना। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी relationship का कि आपको पता हो कि सामने वाले इंसान की नीड क्या है, आपसे क्या जरूरत है उस इंसान को आपसे। क्योंकि जो नीड है अगर तुम वो पूरी करने लग गए ना, कोई भी तुम्हें छोड़ के जाएगा ही नहीं। मैक्सिमम टाइम पे प्रॉब्लम यही होता है कि हम जब थोड़े से इनोसेंट होते हैं ना, हमें लगता है कि यार मेरी, मुझे क्या मिल रहा है, मुझे पार्टनर के साथ रह के अच्छा मिल रहा है ना, उसे प्यार दे के अच्छा मिल रहा है ना, उसके लिए मैं इतना कर रहा हूँ, इतना केयर कर रहा हूँ, इतना एफर्ट लगा रहा हूँ, इतनी कोशिशें कर रहा हूँ, इतनी इज्जत दे रहा हूँ, सब कुछ उसके लिए दिया है भाई, पैसा भी दिया है, ये भी दिया है, वो भी दिया है, सब कुछ कर रहे हैं, हम अपनी जान लगा रहे हैं भाई, फिर भी उसको हमारी value नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसे चाहिए ही नहीं तुम्हारी इज्जत, तुम्हारी value, तुम्हारी रिस्पेक्ट, तुम्हारा केयर चाहिए ही नहीं भाई। उसे जो चाहिए तुम दे ही नहीं रहे हो।
तो हर एक इंसान की नीड समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। किसी भी relationship में तुम जाओ, किसी भी इंसान के साथ, तुम्हें अगर चाहिए कि एक relationship लॉन्ग टर्म चले, आपको समझना पड़ेगा कि उस इंसान की आपसे एक्सपेक्टेशन क्या है, वो चाहते क्या हैं आपसे, वो किस टाइप का relationship आपसे चाहते हैं, क्या एक्सपेक्टेशन है उनकी इस relationship में। जिस दिन तुम ये समझ गए ना, तुमने गेम जीत लिया। समझ रहे हो? जैसे मान लो एक पर्सन है जो इंसान एक relationship में रह चुका है और उसकी जो बंदी है वो उसे बहुत प्यार कर रही थी, बहुत रिस्पेक्ट कर रही थी, बहुत इज्जत कर रही थी, बहुत केयर कर रही थी, हमेशा उसके ऊपर चढ़ी हुई थी, चिपको थी, बहुत ज़्यादा ही केयर कर रही थी, ओवर केयर थी। हर टाइम उसको कॉल पे चाहिए कि बताओ मुझे क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो, क्या खा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, मुझे लेके चलो, मुझे बताओ, मुझे वीडियो कॉल पे दिखाओ, ये करो वो करो, तमाम सारी चीज़ें वो बोल रही थी आउट ऑफ love. वो बहुत प्यार करती थी, बहुत इमोशनल थी, जिससे परेशान होकर के एक इंसान वो relationship खत्म कर देता है और वो आपकी ज़िंदगी में आ रहे हैं, आप उनसे जाकर के कनेक्ट हो रहे हो। तो अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो बहुत इमोशनल है, बहुत प्यार करते हो, बहुत इज्जत करते हो, बहुत केयर करते हो, ये बहुत अच्छी बात है। बट अगर आप ये क्वालिटीज लेकर के उस इंसान की तरफ जा रहे हो तो क्या आपको लगता है कि उसके साथ आपके relationship अच्छे होंगे? नहीं। क्यों? क्योंकि वो सब तो उसको ऑलरेडी इतना मिल चुका है कि वो परेशान हो चुका है कि मुझे नहीं चाहिए भाई इतना केयर, इतना रिस्पेक्ट, इतना ज़्यादा हर एक चीज़ पे पता करना, निकालो, प्रूफ, वेरीफाई करो, सारी चीज़ें मुझे नहीं चाहिए, मैं इन सब में नहीं पढ़ना चाहता हूँ। तो ऐसे पर्सन को अगर आप प्यार, केयर, रिस्पेक्ट, value दोगे, चारों तरफ हमेशा लगे रहोगे, हमेशा कॉल मैसेज पे रहोगे, तो वो इंसान बर्दाश्त नहीं कर पाएगा आपको और आपको भी छोड़ देगा। लेकिन आप एक ऐसे पर्सन हो जो इन अपने काम में बिजी होता है, अपनी लाइफ में बिजी होता है, थोड़ा बहुत सामने वाले इंसान को टाइम दे देता है, इंपॉर्टेंट टाइम देता है, थोड़ी सी बातचीत करता है, हमेशा अवेलेबल नहीं रहता है, तो वो चीज़ें उस इंसान को नहीं मिल रही थी, वो चीज़ें उसे चाहिए, तो वो उसकी नीड है और वो तुम पूरी कर रहे हो। तो अगर तुम उसकी नीड पूरी कर रहे हो ना, वो कहीं छोड़ के नहीं जाएगा तुम्हें। लेकिन अगर तुम उसके नीड के अगेंस्ट जा रहे हो तो तुम्हें छोड़ के जाएगा। बट एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि एक प्लेयर को ही ये बात समझ में आती है कि उसको ज़रूरत क्या है, वो दे देता है वो चीज़ें, वो खुश। समटाइम्स बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको relationship में प्यार वगैरह नहीं चाहिए, उनको बस फिजिकल इंटीमेसी चाहिए, वो उसमें अगर तुम ठीक नहीं हो दे विल लीव यू. तो अगर तुम वो पूरी नहीं कर पा रहे हो, लोग छोड़ के जाते हैं। ऐसा होता है, उनकी नीड्स आपको समझनी पड़ेगी। और एक चीज़ ये भी समझना पड़ेगा कि नीड जो है ना वो टाइम के साथ बदलती भी है, कि आज उसको मे बी मेच्योरिटी की नीड है, मे बी नीड है कि मुझे ज़्यादा कोई डिस्टर्ब ना करे, कोई टाइम कुछ भी, मतलब मुझे ज़्यादा कोई इंसान मेरे ऊपर हावी ना हो। टाइम के साथ उसकी नीड पूरी हो सक पूरी होने लग गई तो उसके नीड बदल सकते हैं। बट एज ए प्लेयर जो होता है ना, जो एक खिलाड़ी होता है, उसे समझ में आता है कि इसकी नीड्स चेंज हो रही है, अब इस समय क्या करने की ज़रूरत है, उसे समझ में आ रहा होता है।
तो वो उस समय उसके अकॉर्डिंग चेंज कर देता है। तो एक गेम लॉन्ग टर्म चलता है और जब हमें पता नहीं होता है, समटाइम्स होता है कि हम मैच कर जाते हैं शुरू शुरू में किसी इंसान को क्या चाहिए हम उस हिसाब से मैच कर गए, बट बाद में हमें पता ही नहीं कब चेंज करना है। दूसरी साइकोलॉजिकल ट्रिक है चैलेंजर। आपको चैलेंज देना पड़ेगा इंसान को। एक होता है रिक्वेस्ट करना, एक होता है चैलेंज देना। समटाइम्स हम किसी इंसान की बहुत रिक्वेस्ट कर रहे हैं, प्लीज़ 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 मेरे से बात कर लो ना, समटाइम्स प्लीज़ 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 ये कर लो ना, मेरे पे टाइम दो ना, मेरी केयर करो ना, मेरी ये करो ना, मेरी वो करो ना। इस तरह की चीज़ें होती हैं, आपने देखी होगी किस तरह से हम किसी इंसान से अपनी मिन्नतें कर रहे होते हैं कि यार ऐसे करो ना, वैसे करो ना, ये करो, प्लीज़ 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 मान जाओ। समटाइम्स कुछ लोग नहीं बोलते हैं कि ये करो, बट लोग उनके पीछे भागते हैं। क्यों? क्योंकि वो चैलेंज देना जानते हैं कि यार अगर तुम्हें ना मेरे से बात करनी है तुम्हें चेंज करना पड़ेगा। समटाइम्स लोग ऐसे बोलते हैं कि यार I don't have time, I am not available. वो तुम्हारे लिए चैलेंज लग गया कि यार इस इंसान को पाना है। समटाइम्स uh, तुम uh, किसी कॉलेज में होते हो और uh, कोई लड़की है जो काफ़ी अच्छी है, बट तुमने उस, उतना ध्यान ही नहीं दिया है कि यार नहीं मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। एक दिन क्या होता है कि वो लड़की उठ करके आती है और तुम्हें भाई बोल देती है। अब तुम्हारे दिल पे लग जाता है, क्योंकि लड़कों को अगर वो जा रहे हैं तो कोई रिजेक्ट कर देना उतना बुरा नहीं लगता जितना बुरा है जब वो लड़की भाई बोल देती है तो लगता है। मतलब वो ऐसा, उन्हें ऐसा लगता है कि यार ये लड़की तो मुझे अपने लायक समझती ही नहीं है, ये मुझे भाई बोल रही है। तो वो चीज़ें चैलेंज की तरह लगती है और वो फिर उसके पीछे लग जाता है कि नहीं यार कुछ भी करके ये ये टैग तो मुझे हटाना है, कुछ भी करके इस इंसान के साथ अब तो आना ही है relationship में, अभी तक मेरा ध्यान नहीं था बट अब तो आना ही है। तो चैलेंजेस लोगों को पसंद आता है कि चैलेंज कर दिया यार, कैसे चैलेंज कर दिया, मतलब चैलेंजेस को पूरा करना भी लोगों को अच्छा लगता है कि यार मजा आ रहा है, चैलेंज पूरा हो रहा है। तीसरी साइकोलॉजिकल ट्रिक है फियर। डर बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम किसी चीज से डरते हैं ना, हम उसके चेज करते हैं, उसके पीछे भागते हैं कि यार खो ना जाए। कोई चीज़ हमें इंपॉर्टेंट लगती है, हमें उसको खोने से डर लगता है कि नहीं यार ये मैं खो नहीं सकता हूँ। हम उनके पीछे भागते हैं, हम उनके लिए एफर्ट लगा रहे होते हैं, हम उनके हर एक चीज़ में ध्यान देने की कोशिश करते हैं कि कहीं कुछ कमी ना हो जाए, क्योंकि कमी हो गई तो इंसान जा सकता है मेरे से दूर। तो ये फियर डेवलप होता रहता है और ये फियर आने के पीछे कई सारे रीजंस होते हैं। सबसे पहला रीजन, किसी के अंदर अगर फियर डेवलप करना है तो सबसे पहली चीज़ हैप्पीनेस इंडेक्स। आपको आपका हैप्पीनेस इंडेक्स पता होना चाहिए, हैप्पीनेस सर्कल पता होना चाहिए कि आप खुश होते हो कैसे। आपकी खुशी सामने वाले इंसान के मन में डर पैदा करती है। अगर तुम हमेशा दुखी हो, आप उस इंसान के साथ होते हो तो खुश हो, अदरवाइज आप दुखी हो तो फिर उसे डर नहीं लगेगा, उसे लगेगा यार तुम ही हो उसकी हैप्पीनेस का सोर्स। बट अगर आपके हैप्पीनेस के सोर्स आपका काम है, आपके स्किल्स हैं, आपका फ्रेंड सर्कल है, तो फिर वो सामने वाले इंसान को डर में रखेगा कि नहीं यार इसकी हैप्पीनेस केवल मैं नहीं हूँ, और भी लोग हैं, और भी चीज़ें हैं जो इसको खुश करने के पीछे इंपॉर्टेंट भूमिका निभा सकते हैं। इसमें दूसरी चीज़ आती है नेटवर्क, कि आप relationship में आने के साथ साथ आप और भी लोगों से नेटवर्क बना रहे हो या नहीं बना रहे हो। क्योंकि जब आपके नेटवर्क बनते हैं फियर पैदा हो जाता है लोगों को कि यार इसके पास तो लोग हैं, इसको पसंद करने वाले लोग हैं। बट मैक्सिमम टाइम पे आज के टाइम में प्रॉब्लम ये होता है यार, relationship में गए पूरी दुनिया कट, We are just two person, हम दो पर्सन ही हैं अब सब कुछ। अब एक इंसान वहां से छोड़ के जाता है ना, हमारी पूरी दुनिया खत्म सी हो जाती है। एक इंसान ने मेरे साथ अच्छे से बिहेव करना स्टार्ट नहीं किया ना, हम, हमारी पूरी लाइफ ख़राब है, समझ रहे हो, ऐसा होता है। लेकिन जब तुम्हारी ज़िंदगी में ना बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे नेटवर्क्स हैं, उनके साथ एक अच्छी बॉन्डिंग है ना, तो अगर वो इंसान तुम्हें छोड़ने के बारे में सोच भी रहा है, तुम्हारे साथ कुछ गलत करने के बारे में सोच रहा है, उसे दिखेगा यार और भी लोग हैं इसे पसंद करने वाले। ऐसा नहीं है कि मैं ही केवल हूँ जो इसका हूँ, इसके पास और भी लोग हैं पसंद करने वाले। और एक बात याद रखना, अगर दुनिया आपको पसंद करती है ना, तो आपका पार्टनर भी आपको पसंद करने पे मजबूर हो जाएगा। और अगर दुनिया आपको रिजेक्ट करती है ना, आपका पार्टनर भी आपको रिजेक्ट करता हुआ नजर आएगा। तीसरी चीज़ है यार, थोड़ा सा अपने कैरियर पे फोकस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तुम कैरियर वाइज ग्रो कर रहे होते हो ना, ये आपके पार्टनर के माइंड में एक फियर भी डेवलप करता है, एट द सेम टाइम प्यार भी जनरेट करता है कि यार इस इंसान को छोड़ा नहीं जा सकता। She is important, she is doing her job, she is doing his career, वो कुछ कर रही है, अपने दम पे कर रही है, अपनी चीज़ें क्रिएट कर रही है, तो लोगों के अंदर ये फियर डेवलप होता है। तो ये तीन साइकोलॉजिकल ट्रिक जो बहुत बेसिक साइकोलॉजी है कि डर होना चाहिए, किसी भी इंसान को आपको खोने का डर होना चाहिए। ऐसा ना हो जाए कि उस इंसान को पता है कि ये तो कहीं नहीं जाएंगे, इनके साथ हम कितना भी बुरा कर लें ये कहीं नहीं जाएंगे। लोग मैनिपुलेट करते हैं। दूसरा चीज़ है चैलेंज। चैलेंज बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम relationship में रिक्वेस्ट करने की जगह पे चैलेंज करो। और तीसरी चीज़ है आपको नीड को समझना। अगर ये तीन चीज़ें तुम कर पाओ ना, कोई भी इंसान तुम्हें relationship में छोड़ के नहीं जाएगा। ओके, तो आई होप वीडियो तुम्हें समझ में आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए एक बार विजिट करके जरूर देखिए। आपको और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।